अगर आपके laptop के speaker driver के वह ऐसे काम नहीं करने हैं तो उसको कैसे ठीक करेंगे और कैसे से find out करेंगे सबसे पहले आप अपने this PC वाले option पर जाएंगे यहां पर राइट क्लिक करेंगे दोस्तों, manage में जाएंगे manage में जाने के पास आपके पास यह dialogue box खुल जाता है इस dialogue box में आप यहां पर देखेंगे device manager का option है आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों यहां पर हमारे पास सारे हमारे जितने भी input and output devices हैं और उनके drivers हैं इस सारी यहां पर list आजाती है तो इसमें आप find out करेंगे यह देखेंगे आप कि यहां पर audio and input output है इस पर हमने नहीं जाना है इसमें हमारा एक option आता है sound video and game controller इस पर हम extract करेंगे इसको यह हमने extract किया आपका यहां पर अब यह तो मेरा Bluetooth इसको में uninstall कर देता हूं यह मने uninstall कर गया आप यहां देख चकते हैं दोस्तों यह मेरा driver इंस्टाल हो रख है आपको क्या करना है simply जब आप इसे extract करेंगे तो यहां पर अगर आपका कोई driver है तो ठीक है अगर driver नहीं है तो आप अपने laptop के model के हिसाफ से अपना driver इंस्टाल करेंगे Windows आप प्लीज अपनी चेक करेंगे कि Windows 10 है 8.1 है यह Windows 7 है उसका driver आप इंस्टाल कर सकते हैं अगर आपको चेक करना है कि किसी भी laptop का driver कैसे इंस्टाल करना है और कहां से डाउनलोड करना है उसके लिए मैं अपने description में एक link दे दूँगा अपने एक video की उसमें सारे Windows के वर्जन के हर laptop के model के description में जब आप उसकी link को open करेंगे तो वहां से आप वोई भी driver डाउनलोड कर सकते हैं तो यह आपको क्या करना है आप यहां पर चेक करेंगे अगर आपका इंस्टाल हो रखा है तो आप इसे क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद आप इसे right-click करेंगे राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों आप इसे uninstall कर दीजे जब आप इसे uninstall करेंगे uninstall करने के बाद आप अपना नया driver same description वाली website से जाका वापिस से अपना driver डाउनलोड करेंगे उसे uninstall करनेगा आपका जो sound का problem है वह आपका ठीक इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चानल को